महान गाथा महाभारत के युद्ध के किसे तो आपने काफी सुने होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि महाभारत की कथा का अंध कैसे हुआ युद्ध के बाद पांडवो का क्या हुआ और सबसे बड़ा सवाल कि शिरी कृष्ण का क्या हुआ आए जानते हैं महाभारत के युद्ध के बाद युदेश्चिर को हस्तिनापुर का राजा बनाया गया लेकिन कौरवो की मा गंधारी ने महाभारत के युद्ध के लिए शरी कृष्ण को दोशी ढराते हुए उन्हें शिराब दिया कि जिस तरह कौरवो के वंश का नाश हुआ है ठीक उसी तरह यदुवंश का भी नाश होगा पांडवो ने 36 साल तक हस्तिनापुर पर राज किया और समय के साथ साथ गंधारी का श्राब भी असर दिखाने लगा स्थिती ऐसी हो गई कि पूरा यादवकुल एक दूसरे की खून का प्यासा हो दिया और बात यहां तक पहुँच गई कि उन्होंने आपस में लड़कर अपनी पूरी नसल को एक हत्म कर दिया इसके बाद एक दिन एक शिकारी ने गलती से श्री कृष्ण पर एक तीर चला दिया क्योंकि श्री कृष्ण मानव शरेर में थे तो उन्हें अपना शरेर छोड़कर जाना ही था उस शिकारी के तीर से लगने के बाद खृष्ण जी विश्णू के रूप में आए और अपना शरी त्याक दिया इस घटना के बाद श्री वेद व्यास ने अरजुन से कहा कि अब पांड़ों के जीवन का उदेश खत्म हो चुका है और अब उन्हें हिमाले की ओर अपनी अंतिम यात्रा करनी चलिए ये वो वक्त था जब द्वापर्यूग खत्म होने वाला था और कल्यूग की शुरुवात होने वाली थी अपने जाज्य में अधर्म को बरता देख युदेश्टिर ने राज्य सिंगासन अरजुन के पोते परिक्षिप को सौप कर चारो भाईयों और द्रौपति के साथ स्वर्ग तक पहुचने के लिए आखिरी तबस्या के रूप में जीवन की अंतिम यात्रा पर हिमाले की ओर चल पड़े एक कुटा भी उनके साथ साथ चल दिया स्वर्ग की उनकी यात्रा में एक एक करके पांडवों की मृत्ति होने लगी सबसे पहले द्रौपति की मृत्ति होई और फिर एक एक करके सहदेव, नकुल, अरजुन और भींग का भी अंतिग हो गया इन सब की मौत का कारण था सबके अपने-पने गुरूर की वज़र से आई हुई अलग-अलग परिशानिया सिर्फ यूदिस्टर जिसने कभी भी गुरूर नहीं किया कुट्टे के साथ हिमाले के बार स्वर्ग की दरवाजे तक बहुत सका स्वर्ग के दर्वाजे पर यमराज जो की कुत्ते के रूप में युदिस्चर की यात्रा में उनके साथ थे वो अपने असली रूप में आ जाते हैं और युदिस्चर को स्वर्ग की और ले जाते हैं लेकिन उससे पहले यमराच युदिस्टर को नर्क के नजारे दिखाते हैं, जहां दुरौपती और उनके भाई अपने पापों का प्रैशित करते हैं, लेकिन बाद में इंद्रदेव के कहने पर चारो पांडव और दुरौपती अपने करमों की सजा भुगत कर युदिस्टर से स्वर्ग में मिल जाते हैं, तो इस तरह श्री कृष्ण और पांडवो ने इस संसार से विदा लिया और उनके साथ ही खत्म हुआ दुआ परियोग जिसके बाद कल्योग आरंब हुआ, जिसे आप और हम जी रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट्स हों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें। थांक्यू